Hello everyone, welcome back to my YouTube channel VSM Academy, the spirit of education. तो स्टूडेंट्स, इंतजार हुआ खत्म और आ चुका है आपका नया chapter, that is what, time series. So last lecture में मैंने आपको असाइनमेंट प्रॉब्लम फिनिश कर दिया, देन डिफरेंशियल इक्वेशन का लास्ट पार्ट भी फिनिश कर दिया। तो मैथ्स वन पूरा कंप्लीट हो चुका है। मैथ्स टू में सिर्फ और सिर्फ तीन टॉपिक बचा हुआ है, फर्स्ट, सेकंड एंड ये चैप्टर नंबर फोर, जो कि फटाफट खत्म हो जाएगा, क्योंकि ये जो चैप्टर नंबर फोर है दैट इज टाइम सीरीज, इसके अंदर एकमात्र एक ही एक्सरसाइज है जिसमें सिर्फ और सिर्फ दस क्वेश्चन है। सबसे इजी चैप्टर है और सबसे इंपॉर्टेंट इसलिए बन जाता है कि दस में से कोई एक क्वेश्चन आएगा एग्जाम में, राइट। तो instead of having multiple questions, भाई ये दस क्वेश्चन प्रैक्टिस कर लो, एक क्वेश्चन तो फिक्स है, क्लियर। अब हम लोग वो क्वेश्चन स्टार्ट करने के पहले पहले सीखना चाहेंगे एग्जैक्टली टाइम सीरीज क्या होता है, फिर उस टाइम सीरीज के अंदर क्या-क्या कंपोनेंट्स होते हैं, उसका मीनिंग क्या होता है, राइट। एंड उसके बाद ट्रेंड सरफेस मेथड क्या होता है, देन मूविंग एवरेज मेथड क्या होता है, ये सारी की सारी चीजें स्टूडेंट्स घबराओ ना, मैं वन बाय वन आपको एक्सप्लेन करूंगा। तो सबसे पहले टाइम सीरीज क्या होता है। सो टाइम सीरीज वो कॉन्सेप्ट होता है जिसके अंदर आपके पास डेटा होता है एंड डेटा जो होते हैं गाइस वो अरेंज्ड होते हैं according to the time. Okay, so किसी ने भी पूछा what is the meaning of time, so आपके पास डेटा होगा, राइट ना, and data arranged according according to time. Okay, जैसे मैंने बोल दिया example, data arranged according to time, इसका मतलब क्या होता है, मैंने मान लिया टेम्परेचर ले लिया कि भाई लास्ट ईयर इस टाइम पे टेम्परेचर था for example 22 degree Celsius, last to last year इस टाइम पे टेम्परेचर था फॉर एग्जांपल 25 degree Celsius, 25 degree Celsius, then 20 degree Celsius, then currently मान लो 22 डिग्री सेल्सियस है। तो मैंने क्या किया, तीन साल का डेटा ले लिया, है कि नहीं। तो तीन साल का डेटा को मैंने क्या किया, अरेंज किया, राइट। एक सीरीज ऑफ वैल्यूज है, सीरीज ऑफ डेटा है, तो इसे हम क्या बोलेंगे, time series. Perfect, yes. And आपका जो भी वैल्यू होती है गाइस, ध्यान देना, it is always depending on time. तो टाइम सीरीज में आप data arrange according to time बोलो या values depending upon time. So जो आपकी वैल्यू होती है वो टाइम के ऊपर डिपेंड करती है। एग्जाम्पल, अगर आप बोलोगे सर ठंडी के मौसम में टेम्परेचर है 45 डिग्री सेल्सियस, तो कोई बोलेगा नहीं बोलेगा। मुंबई की बात करते चलो हम लोग, राइट, क्योंकि जो आपकी वैल्यू है वो टाइम के हिसाब से डिपेंड करती है। अगर ठंडी का मौसम है तो आपको पता है कि आपका जो विंटर सीजन है, समर सीजन है, तो हर एक प्लेस पे टाइम आपका उस हिसाब से आपका जो वैल्यू होती है वो आपका चेंज होती है। अगर गर्मी के मौसम की बात करेंगे मुंबई में तो टेम्परेचर आपका 39 डिग्री सेल्सियस, 40 डिग्री सेल्सियस, बहुत ज्यादा 41, उससे ऊपर नहीं।
ठंडी की बात करेंगे टेम्परेचर आपका 22 डिग्री सेल्सियस, 20 डिग्री सेल्सियस, 18 डिग्री सेल्सियस, उससे नीचे नहीं। सो, मेरे कहने का तात्पर्य यहाँ पे यह है कि जो आपकी वैल्यू होती है वो टाइम के ऊपर डिपेंड करती है। बारिश कभी भी होती है क्या? नो, बारिश का भी टाइम फिक्स्ड है, फ्रॉम जुलाई तो जून, जुलाई, अगस्त, सितंबर, ये चार महीने बारिश आपकी जम के होती है, उसके बाद नहीं होती है। हाँ, बीच में कभी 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 बारिश हो जाती है क्योंकि ग्लोबल वार्मिंग की वजह से ऐसा होता है। बट टाइम सीरीज में जो भी आपका डेटा होगा it is always dependent on the time. अगर इसके मैं कुछ एग्जांपल दूंगा, ध्यान देना एग्जैक्टली टाइम सीरीज का हम लोग यूज क्यों करते हैं गाइस, तो जैसे फोरकास्टिंग के लिए हम लोग यूज कर सकते हैं, है कि नहीं? फोरकास्टिंग मतलब अगर मुझे कुछ प्रिडिक्ट करना है तो उसके लिए मैं टाइम सीरीज का कॉन्सेप्ट यूज कर सकता हूं। जैसे मैं आपको एग्जांपल लेता हूं शेयर मार्केट, यस फोरकास्टिंग में आप ले लो guys for example share market. तो शेयर मार्केट में आपने देखा होगा मूविंग एवरेज का भी एक कॉलम होता है जिसका हम लोग यूज करके बना सकते हैं, मतलब प्रिडिक्ट कर सकते हैं कि भाई इस कंपनी का शेयर ये हो सकता है। देन हम प्रॉफिट प्रिडिक्ट कर सकते हैं, प्रोडक्शन प्रिडिक्ट कर सकते हैं बाय यूजिंग दिस टाइम सीरीज। तो ये वह एक एग्जांपल हो गया। दूसरा एग्जांपल अगर आप बात करोगे, अगर हमारे पास दो uh, मान लो दो चीजें हैं, अगर मुझे उनके बीच में कंपैरिजन करना है, है कि नहीं, कंपैरिजन। सो कंपैरिजन करने के लिए हम क्या यूज करते हैं गाइस, टाइम सीरीज का डेटा। तो ऐसे बहुत सारे रीजंस होंगे। पास्ट बिहेवियर, जैसे पास्ट बिहेवियर भी ले सकते हो आप लोग एक एग्जांपल में, पास्ट बिहेवियर। सो मुझे पास्ट बिहेवियर चेक करना है तो भी हम लोग टाइम सीरीज से चेक कर सकते हैं। दो लोगों के बीच में कंपैरिजन करना है, जैसे बोलते हैं ना कि लास्ट टाइम भैया टेम्परेचर था थर्टी डिग्री सेल्सियस, इस बार हो चुका है ट्वेंटी डिग्री सेल्सियस। आपने कंपेयर कर दिया ना, दो साल के टेम्परेचर को आपने कंपेयर कर दिया। यस, आप बोलते थे ना कि लास्ट टाइम भैया बारिश हुई थी इतनी, इस साल हो गई इतनी। सो क्या किया आपने, कंपेयर किया। सो कंपैरिजन हो गया, या पास्ट बिहेवियर को आप एनालाइज कर रहे हो, चेक कर रहे हो, या फोरकास्टिंग कर रहे हो, वेदर फोरकास्टिंग कर रहे हो, शेयर मार्केट में कुछ चेक कर रहे हो, राइट ना, या प्रॉफिट ले लो आप लोग। सो, कोई भी चीज अगर आप प्रिडिक्ट कर रहे हो उसके लिए हमें क्या चाहिए, टाइम सीरीज। कंफर्म। अब टाइम सीरीज क्या आते हैं, कुछ कंपोनेंट्स। बोलो क्या आते हैं स्टूडेंट्स, कंपोनेंट्स। बोलोगे सर ये क्या थियरी पढ़ा रहे हो मैथ्स में। सो गाइस कोई बात नहीं, यहाँ पे चार कंपोनेंट होते हैं। फर्स्ट कंपोनेंट होता है आपका सेक्युलर ट्रेंड, ओके। सेकंड आपका होता है आ, क्या कहते हैं, seasonal variation, seasonal variation. Exam में ये सब नहीं आएगा, बट आपके नॉलेज के लिए देखो, चाहिए तो मैं डायरेक्टली क्वेश्चन करूंगा, आपको समझ में आ जाएगा, लेकिन थोड़ा नॉलेज होना चाहिए, ठीक है, कि ये सब होता क्या है। सीजनल वेरिएशन। थर्ड वन आपका आएगा cyclic variation, cyclic variation, and fourth आपका आने वाला है इर्रेगुलर वेरिएशन, इर्रेगुलर वेरिएशन, ठीक है। तो सिक्युलर ट्रेंड मतलब क्या होता है, ध्यान अगर मैं बात करूंगा सिक्युलर ट्रेंड, तो सिक्युलर ट्रेंड एक ऐसा कंपोनेंट होता है आपके टाइम सीरीज का जो हमेशा लॉन्ग टर्म के लिए यूज करते हैं। किसके लिए यूज करते हैं? लॉन्ग टर्म डेटा के लिए। अगर आपके पास लॉन्ग टर्म का डेटा है तो उस टाइम पे हम क्या यूज करेंगे? सिक्युलर ट्रेंड। मतलब जैसे मैं आपको बोल दूं ईयरली पॉपुलेशन, या आपको चार पांच साल का रेन का एग्जांपल दे दूं, राइट ना। तो जहां कहीं भी लॉन्ग टर्म का डेटा आएगा हमेशा उसके लिए हम लोग क्या यूज करते हैं स्टूडेंट्स? सिक्युलर ट्रेंड। अब आता है सीजनल। सीजनल मतलब ये सीजनल है, जैसे बोलते हैं ना दिवाली, कभी भी आती दिवाली? नो, सीजन में आती है भाई, नवंबर दिसंबर में ही दिवाली आएगी, बराबर ना। तो जो चीजें सीजनल होती है, जैसे आप बोलते हो ना कि भाई हमें अभी मैंगो खाना है, तो मैंगो क्या आपको जून, क्या जून बोल रहा हूं, आपको अभी इस मंथ में नवंबर दिसंबर में मैंगो मिल जाएगा क्या? पका हुआ आम मिलेगा खाने को? नहीं मिलेगा, क्योंकि वो सीजनल है। तो जो वैल्यू, जो डेटा आपको सीजनल होता है वो किस वेरिएशन में आता है आपका? सीजनल वेरिएशन में। क्लियर। उसके बाद है साइक्लिक। बोलो क्या होता है? साइक्लिक। अब ये साइक्लिक क्या होता है, ध्यान रखिए जो साइक्लिक वेरिएशन होता है मैक्सिमम टाइम उसको हम यूज करते हैं बिजनेस में। ओके, सो स्टूडेंट्स, जब कभी भी बिजनेस की बात करेंगे या कोई भी बिजनेस साइकिल की हम बात करेंगे तो बिजनेस साइकिल में हमेशा याद रखना, कभी-कभी आपका बिजनेस का जो साइकिल होता है कभी-कभी ऊपर की तरफ जाता है, कभी-कभी नीचे की तरफ जाता है। जैसे मैं एग्जांपल लेता हूं, मान लो ये मेरे पास एक ग्राफ है, ये ऊपर गया, फिर नीचे आया, फिर थोड़ा सा ऊपर जाके फिर नीचे आ गया। तो इस ग्राफ के अंदर कुछ कंपोनेंट्स आते हैं। देखो अगर आप ध्यान से देखोगे तो ये जो आपका पॉइंट है जहां पे टॉप पे जा रहा है उसे हम बोलते हैं प्रॉस्पेरिटी। क्या बोलते हैं? प्रॉस्पेरिटी, ठीक है। तो ये भी क्या हो जाएगा आपका? प्रॉस्पेरिटी। और जब ये ग्राफ नीचे की तरफ जाएगा तो बोलो क्या बनेगा आपका? रिसेशन। क्या बनेगा? रिसेशन। तो रिसेशन, ये बोलो क्या आपका रिसेशन, मतलब आप देख रहे हो ये वाला जो मैं ड्रॉ कर रहा हूँ, यस, ये बोलो क्या रिप्रेजेंट कर रहा है? रिसेशन। यहाँ पे भी ये क्या रिप्रेजेंट कर रहा है? रिसेशन। तो ये क्या हो गया आपका? रिसेशन। एक मिनट अच्छे से लिख देता हूं इसको मैं, रिसेशन। ओके, सो प्रॉस्पेरिटी हो गया, रिसेशन हो गया। और जब ये ऊपर की तरफ जाता है, ध्यान देना सब लोग, जब भी, भी ये जाएगा ऊपर की तरफ तो क्या होगा, उसे हम बोलते हैं रिकवरी। थोड़ा सा ध्यान दो, रिकवरी, क्लियर। सो ये हो गया आपका prosperity, recession and recovery. So एक टॉप लेवल पे गया तो उसे हम बोलेंगे प्रॉस्पेरिटी, वहां फिर टॉप लेवल से नीचे की तरफ जा रहा है तो उसे हम क्या बोलेंगे? रिसेशन। फिर वहां से ऊपर की तरफ जाए उसे बोलेंगे रिकवरी। फिर टॉप पे गया प्रॉस्पेरिटी, फिर नीचे आया रिसेशन। लेकिन जब वो लोअर पे आता है तो उस गाइस उस लोअर को हम बोलते हैं डिप्रेशन। क्या बोलते हैं? डिप्रेशन। ये कुछ कंपोनेंट्स हैं जब कभी भी आप साइक्लिक वेरिएशन की बात करोगे तो नॉर्मली मैक्सिमम टाइम जो हमारा साइक्लिक वेरिएशन होता है ये मैक्सिमम टाइम हम लोग बिजनेस मॉडल में यूज करते हैं।
एंड राइट ना, जो हमारा साइक्लिक में होता है, साइक्लिक वेरिएशन में हमेशा ये चार चीजें आती हैं, prosperity, recession, depression and and recovery. तो आप सबको समझ आएगा एग्जैक्टली चारों पॉइंट क्या होते हैं। Last but not the least is what, irregular variation. So guys ये इरेगुलर वेरिएशन ऐसे वेरिएशन होते हैं जिनमें ये, जिनमें हम बोल सकते हैं ये मेरा अनप्रेडिक्टेबल होता है। बोलो क्या होता है आपका? अनप्रेडिक्टेबल, प्रेडिक्टेबल, यस अनप्रेडिक्टेबल। अब बोलोगे सर ये अनप्रेडिक्टेबल, थोड़ा सा स्पेलिंग मुझे लग रहा है रॉन्ग है, अनप्रेडिक्टेबल, चलो ठीक है। तो अनप्रेडिक्टेबल क्यों होता है? क्योंकि जैसे मान लो कहीं भूकंप आ गया, कहीं पे बाढ़ आ गई, है कि नहीं? तो ये जो चीजें, जो नेचुरल प्रॉब्लम्स होती हैं राइट ना, because of global warming और you can consider any reason, इन सारी चीजों की वजह से जो भी चेंजेस होते हैं राइट ना, क्योंकि हमारी जो वैल्यू, देखो जैसे एग्जांपल मैं आपको बोलना चाह रहा हूं कि मान लो आपका कोई अर्थ का सरफेस था, भूकंप आया, वहां पे चेंजेस हो गया राइट ना, बाढ़ आई, पानी ज्यादा आ गया, है कि नहीं? सो, मेरे कहने का मतलब यहां पे यह है कि ये इरेगुलर वेरिएशन ऐसे वेरिएशन होते हैं जिसमें आ, जो पर्सन होता है प्रिडिक्ट नहीं कर सकता, that is not unpredictable. तो अनप्रिडिक्टेबल इसलिए होता है क्योंकि भूकंप हो गया या सुनामी हो गया या फ्लड हो गया, इन सब का कोई भी प्रिडिक्शन नहीं है कब आएगा। लोग बोलते हैं कि हाँ मतलब इन चीजों की वजह से चेंजेस होने वाला है, वो कोई प्रिडिक्ट नहीं कर सकता। भूकंप कभी भी, जैसे अभी मान लो अभी भूकंप आ गया एग्जाम्पल, उसके बाद ये लोग चेक करके किससे टाइम के बाद आए, बट इस टाइम पे भूकंप आया वो एग्जैक्टली वो लोग नहीं बता सकते। तो ये सारी चीजें क्या होती है guys, unpredictable, that is called as irregular variations. तो टाइम सीरीज में आपको ये चार कंपोनेंट पता होने चाहिए। क्लियर? I hope कि आपको अच्छे से इसको समझ में आ गया होगा। सो, इतना होने के बाद अब ध्यान रखिए जो आपका सेक्युलर ट्रेंड होता है स्टूडेंट्स, उसको हम दिखाते हैं टी, सॉरी उसको हम दिखाते हैं टी से, राइट ना। So T of T that is secular, T stands for, देखो कभी कभी कुछ लोग सेक्युलर ट्रेंड बोलते हैं, ट्रेंड बोलते हैं, उनका मीनिंग सेम है। तो टी टी स्मॉल टी क्या होता है, टाइम। सीजनल से इसको एस टी से दिखाएंगे, साइक्लिक को सी टी से दिखाएंगे और इरेगुलर को दिखाएंगे I T से। ओके, अब हमारे पास यहाँ पे दो मॉडल है जिसे हम बोलते हैं एडिटिव मॉडल और मल्टीप्लिकेटिव मॉडल। तो पहले मैं आपको सिखाता हूँ additive model, additive model. Okay, so additive model हो गया, then उसके बाद है मल्टीप्लिकेटिव मॉडल। बहुत आसान है, कुछ है ही नहीं आपको, multiplicative model. Okay students, perfect. So additive model and multiplicative model. So मान लो कि मेरे पास एक मान लो कि मेरे पास जितने भी कंपोनेंट्स है, अगर मुझे इन कंपोनेंट्स को एडिटिव मॉडल में कन्वर्ट करना है, सो फॉर एग्जांपल मैं लेता हूं एक्स टी। एक्स टी मतलब it is a sum of all the components of time series, sum of all the components of time series. यहां पे जो एक्स टी है वो क्या दिखा रहा है, sum of all the components of time series in additive model. So you are having four components, that is your secular trend मतलब T of T plus seasonal S of T, cyclic C of T, and the last one is what, uh, I of T. So I of T मतलब irregular, okay, plus I of T. So ये हो गया आपका एडिटिव मॉडल। लेकिन स्टूडेंट्स अगर मैं इसी को मल्टीप्लिकेटिव में कन्वर्ट करूंगा तो यहां पे x of t बोलो क्या हो जाएगा, यस यहां पे क्या था? Sum of all the time series components और कंपोनेंट्स ऑफ टाइम सीरीज। यहां पे क्या हो जाएगा? Product of components of time series, that is x of t. Okay, don't be confuse, मैं उसका नाम लिख दूंगा। तो यहां पे क्या हो जाएगा? T of t multiply by S of t multiply by C of t multiply by I of t. Okay, so पहले वाले में एक्स ऑफ टी बोलो क्या है? Yes, it is what? Sum of components of time series. Okay, very nice. और यहां पे क्या होगा आपका x of t? It is student product of components of time series. Okay, I hope कि ये पूरा का पूरा बेसिक आपको समझ में आ गया होगा। अब ध्यान देना, यहां पे हम सीखने वाले हैं एक नया कॉन्सेप्ट। चलो उस नए कॉन्सेप्ट की तरफ चलते हैं। सो गाइस, अगला कॉन्सेप्ट है measurement of secular trend. Okay, so M E measure, S E A measure. Okay, just एक मिनट मुझे लिखने दो इसमें uh, अच्छे से स्पेलिंग को प्रॉपर। तो M E A measurement of secular trend. So guys, हम यहाँ पे जो हमारा जो सिलेबस है, हम सिर्फ और सिर्फ सेक्युलर ट्रेंड को ही कैलकुलेट करने वाले, मेजर करने वाले हैं। उसके मल्टीपल मेथड्स हैं, मल्टीपल मतलब बहुत सारे नहीं। तो फर्स्ट मेथड है ग्राफिकल मेथड। बोलो क्या method students? Yes, it is called as graphical method. अब ग्राफिकल मेथड एक ऐसा मेथड होता है जिसके अंदर जो भी आपको वैल्यूज दी गई होती है X and Y, X and Y का यूज करके आप एक ग्राफ ड्रॉ करते हो और उस ग्राफ का ड्रॉ करने के बाद आप एक बना करते हो ट्रेंड लाइन। ओके, सो यहां पे हम बनाएंगे एक ट्रेंड लाइन और ट्रेंड लाइन से मुझे मालूम पड़ता है हाँ this is my secular trend का ग्राफ। उसके बाद जो सेकंड मेथड आता है, आता है आपका मूविंग एवरेज मेथड। बोलो क्या आता है आपका? मूविंग एवरेज मेथड। जो जो मैं बता रहा हूं सब मैं आपको सिखाने वाला हूं। यहां पे सिर्फ बेसिक इंफॉर्मेशन रखो, आगे चल करके मैं सब एकदम डिटेल में सिखाऊंगा। So moving average method, so moving average method एक ऐसा मेथड है जिसके हम लोग एवरेज यूज करते हैं, ठीक है। जैसे मुझे निकालना है फर्स्ट मूविंग एवरेज, बोलो क्या निकालना है? First moving average. सो बोलो फर्स्ट मूविंग एवरेज क्या हो जाएगा? That is what x one plus x two plus x three plus dot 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 plus x of k whole divided by, मान लो मेरे पास के वैल्यू है। ये मेरा फर्स्ट मूविंग एवरेज मेथड है, ठीक है। अगर मुझे निकालना है second, sorry second moving average, ध्यान देना, सेकेंड मूविंग एवरेज बोला है, समझने की बात है यहां पे। सो सेकेंड मूविंग एवरेज होगा स्टार्ट x2 से, तो x2 plus x3 plus x4 plus dot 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 और पीछे जाएगा x of k plus one. हमेशा उतने नंबर हमको लेना ही है। जब वन से स्टार्ट किया तो k गया, जब आपने वहां पे एक शिफ्ट किया आगे तो टू से स्टार्ट कर दिया तो कहां जाएगा आपका x of k plus one, right. लेकिन टोटल वैल्यू क्या है आपके पास, k ही है, कंफ्यूज नहीं होना है, राइट, यस। फिर आता है हमारा थर्ड वन, दैट इज किसी ने पूछ दिया third moving average. Okay students, so third moving average कहां से स्टार्ट होगा? जी हां, ये स्टार्ट होगा x3 से, x4, फिर x5 plus dot dot, अब ये दो आगे जाएगा तो x of k plus, right ना, वैसा। So x of k plus two divide by k, perfect, yes. So हमने ये तीनों मूविंग एवरेज आपको एक्सप्लेन कर दिया। सो, पहले ग्राफिकल मेथड एक्सप्लेन किया, लेकिन ग्राफिकल मेथड में हम जो भी ट्रेंड लाइन ड्रॉ करते हैं उसको हम लोग फ्री हैंड से ड्रॉ करते हैं। जब फ्री हैंड से ड्रॉ करेंगे चांसेस हैं कि आ, बोलते हैं ना एरर आने के। सो, इसलिए नेक्स्ट मेथड आ गया moving average method. So guys moving average method में फर्स्ट मूविंग एवरेज निकालो, सेकंड मूविंग एवरेज निकालो, थर्ड मूविंग एवरेज निकालो। बट अगेन ये जो भी आपका मूविंग एवरेज मेथड है, तो इसके अंदर जो मेथड मैं बताना चाहता हूँ, ये मेथड जो है गाइस, इस मेथड के अंदर हम कोई फॉर्मूला मतलब कोई कैलकुलेशन यूज नहीं कर रहे हैं ज्यादा। एंड ये जो मेथड है ये फोरकास्टिंग के लिए यूज नहीं हो सकता क्योंकि ये प्रॉपर रिजल्ट आपको देने वाला नहीं है। तो आप यूज करो बट ये प्रॉपर रिजल्ट नहीं देगा। सो, पहला ग्राफिकल मेथड था जिसमें हमने नॉर्मली फ्री हैंड से ड्रॉ किया था डायग्राम ग्राफ, तो वो उतना सक्सेसफुल नहीं हुआ। फिर मूविंग एवरेज मेथड आया जो आपका फोरकास्टिंग के लिए यूज नहीं हो सकता, इसलिए ये भी थोड़ा सक्सेसफुल नहीं हुआ। अब जो लास्ट मेथड आता है जिसे हम बोलते हैं मेथड ऑफ लीस्ट स्क्वायर। बोलो क्या स्टूडेंट बोलते हैं? Method of least square. ध्यान रहे सारे मेथड हम लोग क्यों यूज करते हैं? ट्रेंड कैलकुलेट करने के लिए, सेक्युलर सेक्युलर ट्रेंड कैलकुलेट करने के लिए। So method of least square. अब मेथड ऑफ लीस्ट स्क्वायर में हम सीखेंगे फिटिंग ऑफ लीनियर ट्रेंड। बोलो क्या सीखेंगे? Fitting of linear trend. Okay, तो हम लोग यहाँ पे पास जो भी लाइन होगी उसको फिट करके देखेंगे ये परफेक्ट है कि नहीं। तो मान लो आपका लाइन है guys x of t, right, that is equal to a plus b t. So आपके पास ये लाइन है, इसको हमें फिट करना है, लेकिन फिट करने के लिए हमारे पास ना ही ए की वैल्यू है ना ही बी की वैल्यू है। सो ए और बी की वैल्यू कैलकुलेट करने के लिए हम लोग क्या लिखेंगे? Summation of x t is equal to a n plus b summation of t.
परफेक्ट। ये पहला इक्वेशन कहां से निकाला मैंने? इसी से निकाला। देखो सब लोग, इसी के अंदर मैंने हर जगह समेशन का मल्टीप्लाई किया। जब आप एक्स एक्स ऑफ टी में समेशन का मल्टीप्लाई करोगे तो आपको क्या मिलेगा? जी हाँ, समेशन ऑफ एक्स टी। फिर ए के बाजू में कोई नंबर नहीं है, कांस्टेंट है, और कांस्टेंट का जब आप समेशन निकालते हो तो हमेशा एन आता है। बोलो कितना आता है? एन। परफेक्ट। तो हमने क्या लिख दिया? A N plus B T आपका वेरिएबल है तो समेशन ऑफ टी हो जाएगा। फिर दूसरा इक्वेशन कैसे बनाओगे? इसके अंदर आप मल्टीप्लाई कर दो टी से, तो समेशन ऑफ एक्स टी बराबर, ओके वेट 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 वेट, मैंने टी का मल्टीप्लाई करना है, ठीक है, क्योंकि दो इक्वेशन चाहिए हमारे पास, दो वेरिएबल है, दो वेरिएबल मतलब ए और बी निकालने के लिए दो इक्वेशन चाहिए। पहला इक्वेशन कैसे मिला आपके ट्रेंड लाइन वाले मेथड इक्वेशन में समेशन का मल्टीप्लाई करने से, दूसरा कैसे मिलेगा टी का मल्टीप्लाई करने से। So T of X of T, X of T that is equal to A. अब ध्यान देना, एन यहां पे क्या होता है? एन मतलब सब लोग ध्यान दो यहां पे, एन का मतलब होता है summation of one. Summation of one मतलब वन को जितनी बार ऐड करोगे उतनी वैल्यू आएगी। अगर आप वन को दो बार ऐड करते हो तो वन प्लस वन टू आता है, तीन बार ऐड किया तो थ्री आता है, चार बार ऐड किया तो फोर आता है, पांच बार ऐड किया तो फाइव आता है, एन टाइम्स ऐड किया तो एन आता है, इसलिए एन लिखते हैं। तो मैं एन लिखूं या समेशन वन लिखूं, दोनों का मीनिंग सेम है। लेकिन जब मैं टी का मल्टीप्लाई कर रहा हूं तो वन में टी का मल्टीप्लाई करोगे तो क्या आएगा? Summation of T plus B summation of T square. देखा आपने? सो, आपके पास ये दोनों इक्वेशन है स्टूडेंट्स, इन दोनों इक्वेशन का यूज करके ए और बी निकालो, फिर इसके अंदर पुट करो, आपका मेन इक्वेशन आ गया, that is what fitting linear trend का। Perfect, yes. अब इसके अंदर कभी कभी वैल्यू जो होती है एक्स एंड वाई की बहुत बड़ी बड़ी आती है, तो उस केस में उनको छोटा करने के लिए जो नया फॉर्मूला यूज करेंगे, ध्यान देना। मान लो कि अगर मुझे t को कन्वर्ट करना है u में, बोलो t को कन्वर्ट करना है u में, क्यों t को मैं u को u में कन्वर्ट कर रहा हूं? क्योंकि t की वैल्यू थोड़ी लार्ज है। जैसे मैं बोलते हैं ना 1960, 1950, 1930, ऐसे नंबर्स आ गए, तो उनको छोटा करना बहुत इंपॉर्टेंट हो जाता है स्टूडेंट्स। तो छोटा करने के लिए जो u की वैल्यू होती है, it is always t minus middle value of t whole divide by h। अब यहां पे h क्या होता है? It is the difference between two consecutive value of t। What is h? Difference between two consecutive value of t। Perfect. So हम u निकालेंगे, बोले u कैसे आएगा? T minus the middle value of t whole divide by h। अब यहां पे भी ध्यान देना, ये जो आप u निकालते हो ना, इसमें बहुत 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 वो बोलते हैं ना एक चीज है, बट ये मेन फॉर्मूला है, इसको मैं बताता हूं कैसे है। यहां पे हम लोग जो t की वैल्यू होती है, या तो होती है मेरे पास, मतलब t मतलब इन शॉर्ट मेरे पास जो n की वैल्यू होती है वो या तो होती है इवन या तो होती है ऑड।
अगर गाइस मेरा n है odd, if n is odd, directly आप क्या बोलोगे, t minus middle value of t divide by h। लेकिन इन केस सोचो अगर आपका n आ जाएगा even, if n is even, तो जो आपका u आएगा तो क्या आएगा, t minus we can say that middle of two two t values. मैं आपको समझाता हूं इसका मीनिंग क्या होता है। Two t values divide by h by two, ये फॉर्मूला है, ठीक है। अब जैसे मैं देखो one two three four five, यहां पे देखोगे तो मिडल वैल्यू थ्री आ रही है, परफेक्ट, यहाँ पे ऑड है ना, एक दो तीन चार पांच, five is odd number, so directly middle value मिल गई। लेकिन अगर यहीं पता one two three four five six, यहाँ पे मिडल में दो लोग आते हैं थ्री एंड फोर, सो थ्री और फोर का मिडल क्या होगा, थ्री पॉइंट फाइव। देखा आपने, सो वही मैं बोल रहा हूँ कि मिडल ऑफ टू वैल्यूज मतलब थ्री और फोर का मिडल क्या हो जाएगा, थ्री पॉइंट फाइव, इसलिए हम ऐसा करते हैं, ठीक है। यस, सो हमने यू निकाल दिया स्टूडेंट। जैसे यू निकाला, जो आपने इक्वेशन लिखा था वो आपका इक्वेशन चेंज आएगा। सो बोलो हमारा इक्वेशन क्या हो जाएगा, फटाफट चलो जहां जहां पे टी है वहां पे लगा दो यू, तो summation of x right t is equal to n into a dash, वहां पे ए लिया था यहाँ पे ए डैश ले लो, plus b dash into summation of u, फिर summation of what, u x of t, x of t is equal to a dash summation of u plus b dash summation of u square. Perfect, I hope कि आपको सारी के सारी चीजें क्लियर हो गई होंगी। तो ये मेजरमेंट ऑफ सिक्योर ट्रेंड था, तीन मेथड है, graphical, moving average and method of least square method. तो लगभग मैंने सारी चीजें आपको एक्सप्लेन कर दी। सो ऑलरेडी आपने देखा लगभग 20 मिनट ज्यादा टाइम का, 23 24 मिनट्स हो चुके हैं, लेकिन ध्यान देना मैंने आपको लगभग सारे के सारे कॉन्सेप्ट एक्सप्लेन किए हुए स्टूडेंट्स। अब इसके बाद मैं स्टार्ट करूंगा एक फर्स्ट क्वेश्चन, ठीक है। तो जो पहला क्वेश्चन है वो हम स्टार्ट करेंगे। आज मैं एक ही क्वेश्चन कराऊंगा क्योंकि एक क्वेश्चन में आपको समझ में आ जाएगा एग्जैक्टली क्या कर रहे हैं, और नेक्स्ट लेक्चर में एक दो क्वेश्चन करा करके बाकी सब होमवर्क, क्योंकि सारे सेम क्वेश्चन है, बहुत आसान क्वेश्चन है बच्चों, मैं आपको बता देना चाहता हूं, ठीक है। चलो ये रहा हमारा पहला question. So question number first क्या है देखो, the following data gives the production of bleaching powder in tons, okay, thousand tons for the year years from 1962 to 1972, ठीक है। ये पहला क्वेश्चन है आपके एक्सरसाइज 4.1 का। यहाँ पे आपको ईयर दिया है 1962, then 1963, 64, 65, 66, सबके कुछ कुछ वैल्यू दिए। Fit a trend line by graphical method, बोल दिया यहाँ पे ग्राफिकल मेथड। तो स्टूडेंट्स अगर बोला है ग्राफिकल मेथड तो क्या ड्रॉ करेंगे हम लोग, एक्स एंड वाई एक्सिस। ध्यान देना, अब इसको ड्रॉ करने के लिए एग्जाम में अगर ग्राफ देता है, नॉर्मली देते ही वो लोग, दिया तो ठीक है, नहीं दिया तो अपने पेपर पे ड्रॉ करना है, ठीक है सब लोग, परफेक्ट, यस।
सो हम लोग क्या करेंगे, इसको बना देंगे, लिखते हैं फटाफट एक्स एक्सिस। देख लो सब लोग, ये सारी चीजें लिखना कंपलसरी है, अदरवाइज मार्क्स कटते हैं। ये हो जाएगा आपका वाई एक्सिस, ठीक है। अब हम लोग एक्स एक्सिस पे डालेंगे ईयर, ठीक है। यहाँ पे डालते हैं ट्रेंड लाइन, आपको पता है टिल्ड लाइन, टिल्ड क्योंकि यहाँ पे 1962 से स्टार्ट कर रहे हैं, तो 1962, 1963, 1964। देखो मैं normally without graph paper draw कर रहा हूं तो आप समझ जाओ। 1965, 1966, 1967, 1968, 1969, 19, uh, 19, 1960, नहीं, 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 ए, क्या कर रहा हूं, रुको रुको, 70, 70, 60, 70, 70 एंड 71 और लास्ट लेते हैं 72, चलेगा? ओके। फिर जो हमारी वैल्यूज है, बोलो क्या दिए स्टूडेंट्स? यस, 0 0 1 4 7 10, सबसे बड़ा नंबर है 1, सॉरी 10। सो 1 2 3 4 5 6 7, 1 2 3 4 5 6 7 8 9 एंड 10। यहां पे दे दो स्केल, क्या दोगे आप लोग स्केल कि on x axis 1 centimetre is equal to what, 1 year, बराबर ना? 62 से 63 मतलब एक year. And on y axis 1 centimetre is equal to what, production कितना दिया, 1 प्रोडक्शन, ठीक है। सो प्रोडक्शन मतलब 1 यूनिट में आता है, तो यहां पे लिख दो यूनिट, ठीक है, चलेगा, परफेक्ट। चलो स्टार्ट करते हैं हम लोग। सो पहला पॉइंट है 62 के लिए, बोलो 62 के लिए क्या वैल्यू है, 0, तो कर दो आप 0, पहली वैल्यू आ गई हमारे पास, यस। 63 के लिए भी 0 है भैया, 63 भी हमें मिल गया। 64 के लिए 1, तो 64 के लिए 1, देखो मैं ड्रॉ करो अच्छे से, ट्राई करो, यस मिल गया 1। 65 के लिए भी 1, ओके। नेक्स्ट नेक्स्ट, 65 के लिए 1, 66 के लिए 4 है, देखो यहां पे आ रहा है, देखो सब लोग, यस ये है 60, राइट, ये हो गया 4 के लिए। देन 67 2, अरे ये तो नीचे आ गया, 67 2 यहां पे आ जाएगा, देखो आराम से बहुत अच्छा बनने वाला ड्रॉ। देन उसके बाद 68 के लिए 4, अगेन 4 पे आ गया, ठीक है। देन 69, 69 के लिए 9, अरे वाह, 69 के लिए 9 भाग गया बच्चा यहां पे।
ठीक है। देन उसके बाद 70 के लिए आ रहा है 7, तो 70 के लिए 7 देखो ये है, ठीक है। फिर आपका है 71 के लिए 10, यहां पे आ गया 10, ओके। 72 के लिए 8, तो यहां पे आ गया 8। क्लियर, परफेक्ट। तो फटाफट ज्वाइन कर दो सब लोग। अब इसको मैं चाहिए तो येलो कलर से ज्वाइन कर लेता हूँ, ठीक है, तो थोड़ा सा आपको समझेगा भी अच्छे से। और आ, मैं लाइन ले लेता हूँ, नहीं नहीं जान तो लाइन मत लो, ओके। आप लोग स्केल से ड्रॉ करना, ठीक है, वन बाय वन जो पहले आता है उसके हिसाब से। यस, सीधा लाइन है, समझ लो। मैं थोड़ा टेढ़ी लाइन बना रहा हूं, आप समझ जाओ। ये सारे पॉइंट्स हैं, फिर यहां से ऊपर, फिर यहां से नीचे। देखा आपने बना दिया, जी हां। अब बनाने के बाद ये तो हमने ग्राफ बना दिया, अब आपको बनाना एक लाइन जिसे हम क्या बोलेंगे, सिक्योर ट्रेंड की लाइन। परफेक्ट। तो सिक्योर ट्रेंड की लाइन देखोगे मतलब आपको इस तरीके से बना के सारे पॉइंट कवर हो जाए, मतलब आपको सेंटर से ड्रॉ करना है। देखो ऐसे जो ब्लैक लाइन में ड्रॉ कर रहा हूं, देख रहे हो आप सब लोग, यस, ये लगभग सेंटर से जा रही है स्टूडेंट्स, और ये सेंटर वाली लाइन है, इसको हम बोलेंगे ट्रेंड लाइन। क्या बोलेंगे? Yes, it is my trend line. उसने बोला था ना ट्रेंड लाइन, यस। अभी ट्रेंड लाइन जो मैंने ड्रॉ किया, देखो ना थोड़ा सेंटर से गया, मतलब हर पार्ट को कवर करने की कोशिश कर रहा है, राइट ना। जिसे हम क्या बोलेंगे, ट्रेंड लाइन। आई होप कि आपको समझ में आ गया होगा कि कैसे करना है। सिंपल, आपको जो भी वैल्यूज दी गई वो प्लॉट करो, प्लॉट करने के बाद एक लाइन ड्रॉ करो, ट्राई करना कि जो लाइन हो हमेशा मिडल से जाए, ठीक है। सो गाइज इतना होने के बाद मैंने आपको फर्स्ट मेथड सिखा दिया, ग्राफिकल मेथड। उसके बाद आता है नेक्स्ट क्वेश्चन। चल भाई आगे चल। हाँ, क्या दिया है? सेम क्वेश्चन दिया है, use the method of least square to fit a trend line to data in problem one. मतलब पहला वाला क्वेश्चन करना है, तो मैं सेकंड बाद में करता हूं, पहले मैं कराता हूं मूविंग एवरेज। देखो सब लोग थर्ड वाला क्वेश्चन मूविंग एवरेज, ये वन देके कंफ्यूज मत हो जाओ क्योंकि पहले वाले क्वेश्चन का ही डेटा हम लोग को यूज करना है, राइट ना। सो, पहले हम लोग मूविंग एवरेज सीखते हैं, उसके बाद जो ट्रेंड लाइन वाला हम लोग नेक्स्ट टाइम करेंगे, ठीक है। यस, तो देखो सब लोग सोल्यूशन कैसे करने वाले, ध्यान से देखो क्या क्वेश्चन बोला, obtain the trend line for the above data using five yearly moving average. बोलो क्या निकालना है, फाइव ईयरली मूविंग एवरेज। अब ये फाइव ईयरली मूविंग एवरेज क्या होता है समझने की बात करते हैं। तो इसके लिए मुझे बनाना पड़ेगा टेबल। सबसे पहले हम लिख देते हैं ईयर, क्या लिखेंगे बोलो, ईयर। सो बोलो ईयर क्या है, 1962, 19, सबसे इजी होता है मूविंग एवरेज 63, 1963 के बाद 64, 1965, 1966, 1967, 1968, 1969, 1960, अरे यार ये 9 के बाद ही ना गलती हो जाने लगती है मेरे को। 1970, थोड़ा सा इसको मैं ऊपर कर देता हूं, यस, 1971, 1972। फिर उसके बाद क्या लिखा है, प्रोडक्शन, तो लिख दो प्रोडक्शन 0 0 1 1 4 1 1 4। फिर क्या दिया है, 2 4 9 2 4 9। फिर क्या दिया है, 7 10 18 7 10 8, बराबर। समय हमारे पास प्रोडक्शन आ गया। अब हम क्या निकालना है हमें यहाँ पे क्वेश्चन देखो सब लोग ऊपर, 5 yearly moving average. So 5 yearly moving average का मतलब होता है 5 साल का डेटा लेना है, उसका टोटल करके फिर उसका निकालना है एवरेज। तो हम लोग यहाँ पे क्या लिखेंगे, 5 ईयरली मूविंग टोटल। पहले क्या निकालेंगे, 5 ईयरली मूविंग टोटल। सो देखो कैसे करेंगे, प्लीज समझने की बात है, पहले हम लोग इसको समझ लेते हैं, ठीक है। तो सबसे पहले आप देखोगे 5 ईयरली मतलब स्टार्ट करोगे 0 से, राइट, स्टार्ट करोगे आप लोग 0 से और काउंट करना स्टार्ट करोगे तो 1 2 3 4 5, मतलब देख रहे हो आप लोग ये 5 वैल्यू, ठीक है। ये 5 वैल्यू क्या है मेरी फर्स्ट 5 वैल्यूज में आती हैं। अगर ये 5 वैल्यू मेरी फर्स्ट 5 वैल्यूज में आती है तो जो इनका टोटल होगा वो सेंटर में आएगा, तो 1 2 3 4 5, देखो सेंटर यहां पे आ रहा है, तो उसके ऊपर डैश, ऊपर भी डैश, देखा आपने, यस, इसको मैं देता हूं व्हाइट लाइन से डैश, ठीक है। तो अब इन पांचों को ऐड करते हैं, तो 0 plus 0 plus 1 plus 1 that is 2 plus 4 that is कितना मिला, 6। देखा आपने, इन पांच को हमने ऐड कर दिया, देखा आपने। तो ये सेंटर में जो भी वैल्यू आएगी उसको सेंटर में लिखना है। तो ऊपर कितने लोग छूट रहे हैं, तो थर्ड प्लेस सेंटर आ रहा है, तो ऊपर 2 प्लेस छूट रहा है तो डैश कर दो, ठीक है। चलो आगे मूव करते हैं। जब हम आगे मूव करेंगे तो यहां पे भी समझने वाली बात है। अब सेकंड वैल्यू लेंगे तो 1 सेकंड से काउंट करो, 1 2 3 4 5, मतलब ये सारी वैल्यूज क्या आने वाली मेरी टोटल में, और उसका जो सेंटर होगा थर्ड प्लेस, देखो यहां पे, राइट। सो बोलो क्या हो जाएगा, 1 0 plus 1 is 1, 1 plus 1 is 2, 2 plus 4 is 6, 6, 6 plus 2 is 8। बोलो यहां पे क्या आ जाएगा आपका 8। देखा आपने, अब 1 2 गया, अब लेते हैं थर्ड को कवर। सो थर्ड वाले पॉइंट से स्टार्ट करेंगे तो क्या आएगा यहां तक, एक मिनट, यस यहां तक आएगा, राइट। 5 वैल्यू आ गई और उसकी मिडल वैल्यू ये है, right students. So 1 plus 1 2 plus 4 6 plus 2 8, 8 plus 4 क्या होता है 12, बराबर ना, 8 4 12। देखो मैं आपको सिखा रहा हूं हर एक कॉम्बिनेशन लेकर के, समझने की बात है बच्चों, और कुछ नहीं यहाँ पे, और बहुत आसान क्वेश्चन है ये।
सो थर्ड का भी हो गया, अब फोर्थ को ले लेते हैं, राइट। सो फोर्थ के लिए देखो ये आगे वैल्यू मेरे पास वन टू थ्री, इसका मिडल टू है, ध्यान रखना नाइन तक हम लोग है, नाइन तक। So one plus four five, five plus two seven, seven plus four सात चार ग्यारह, eleven plus nine is twenty, right, perfect. तो आ गया ट्वेंटी, ठीक है। अभी नेक्स्ट वैल्यू के लिए हम लोग को क्या फोर के सामने, सॉरी टू के सामने वाला पार्ट हो गया, राइट। अब फोर के सामने लेना है, देखो अभी आप फोर से, क्योंकि वन तो हो गया खत्म ना, अभी इसको ले लो तो बोलो क्या हो जाएगा, वन टू थ्री फोर फाइव, बराबर पांच वैल्यू आ रही है, मतलब हमेशा एक एक आगे बढ़ते जाओ। So four plus two plus four plus nine plus seven, four plus two eight, eight plus two sorry eight plus four, four plus two six, sorry four plus two six, six plus four ten, ten plus nine is nineteen, nineteen plus seven is twenty six. Okay, तो ये भी हमारे पास आ गया। उसके बाद नेक्स्ट वैल्यू अभी हम टू से कवर करने वाले हैं, जाएंगे टेन तक, और वो नाइन के सामने, क्योंकि नाइन हमारा मिडल में आ रहा है ना। Four plus two six, six plus nine fifteen, fifteen plus seven twenty two, twenty two plus ten बोलो कितना होता है, जी हाँ थर्टी टू, ठीक है। सो ये भी हमारा हो गया। फिर हम क्या करेंगे, फोर से स्टार्ट करेंगे ना, ठीक है ना, यस। कहाँ स्टार्ट करेंगे, फोर से। तो फोर से स्टार्ट किया तो ये सारी वैल्यू आ जाएंगी। Four plus nine thirteen, thirteen plus seven twenty, twenty plus ten thirty, thirty plus eight is thirty eight, seven का मिडल दैट इज थर्टी एट. देखा आपने, यस। अब नाइन से स्टार्ट करेंगे, अरे ले नाइन से वन टू थ्री फोर ही आया, पांचवा वैल्यू था ही नहीं, तो पांचवा वैल्यू नहीं तो आगे जाना ही नहीं है। पांच वैल्यू आनी चाहिए, जहां तक पांच आ रहा है वहां तक कैलकुलेट करो, उसके बाद क्या लगा दो, डैश डैश। देखा आपने, यस। सो ये क्या था मेरा फाइव ईयरली मूविंग टोटल। अब क्या निकालेंगे, five yearly moving average. So five yearly moving average calculate करने के लिए क्या करेंगे, पहला डैश दूसरा डैश। अब पांच बोला है ना, पांच साल का एवरेज निकालना है, तो पांच साल का डेटा आपने टोटल निकाल लिया है, सबको फाइव से डिवाइड कर दो। Six divide by five, so five one जा फाइव, बचाओ वन, पॉइंट लगा दिया तो हमने हो गया टेन, फाइव टू जा टेन। एट के लिए करते हैं, फाइव वन जा फाइव, पॉइंट हो गया थ्री बचेगा कैरी में, राइट ना, सिक्स हंड्रेड बराबर, फाइव सिक्स जा थर्टी, फाइव टू जा टेन, फाइव फोर जा ट्वेंटी, then five five four जा ट्वेंटी बराबर ना, यस। फाइव फाइव जा ट्वेंटी फाइव, बचा वन, फाइव टू जा टेन, थर्टी टू के लिए फाइव सिक्स जा थर्टी, बचा टू, ट्वेंटी हो जाएगा, फाइव फोर जा ट्वेंटी, थर्टी एट के लिए फाइव सेवन जा थर्टी फाइव, थर्टी फाइव के बाद बचेगा थ्री, हो जाएगा थर्टी, फाइव सिक्स जा थर्टी। सो आपको आंसर क्या मिला, one point two, one point six, two point four, four point zero, right ना, एंड फाइव पॉइंट टू, सिक्स पॉइंट फोर, सेवन पॉइंट सो ये क्या था आपका स्टूडेंट्स, 5 ईयरली मूविंग एवरेज। देखो कितना आसान था, आप खामखा इसे डिफिकल्ट बना रहे थे। सो स्टूडेंट्स हमने आज दो मेथड सीखा, एक मूविंग एवरेज मेथड सीखा और एक हमने क्या सीखा, ग्राफिकल मेथड। अब जो हमारा बाकी है कौन सा, लीस्ट स्क्वायर मेथड। इसमें कैलकुलेशन होने वाला है जो कि मैं कराने वाला हूं नेक्स्ट लेक्चर में, राइट। तो मैं आपको बता देना चाहता हूं आगे क्वेश्चन नंबर 4 क्या बोला है, trend line to the above data by graphical method, right. So graphical method करो। फिर उसके बाद नेक्स्ट आपका आ गया, ये कौन सा मेथड है, ट्रेंड लाइन, आज तो लीस्ट स्क्वायर हो गया। फिर ये देखो, ये देखो 4 ईयरली, अच्छा सेंटर्ड वाला अलग है, सेंटर्ड वाला मुझे कराना बाकी है। फिर ये देखो क्वेश्चन में, इस क्वेश्चन में सेवन्थ में देखो, देखो क्या दिया है, मैंने सेवन्थ को 7 8 9 सब साथ में लिख दिया। तो पहला है ट्रेंड, दूसरा है least square and fourth one क्या दिया है, obtain the trend values for the above data using 3 yearly moving average. तो यहाँ पे 3 ईयरली मूविंग एवरेज दिया है, मतलब तीन तीन का कॉम्बिनेशन बनाते जाओगे। पिछले वाले में 5 था। अच्छा एक बात और, ये जो सेंटर्ड वाला है उसको मुझे कराना बाकी है तो वो मत करो, ठीक है। बट जहां कहीं भी 5 yearly moving average, 3 yearly moving average आ रहा है तो कंफ्यूज होने की जरूरत नहीं है, उसको आप करो, राइट ना। तो क्या क्या करोगे, यस, जहां जहां कहीं भी ग्राफिकल मेथड से ट्रेंड लाइन ड्रॉ करना होगा वो सारे क्वेश्चन फिनिश करो, और जहां जहां कहीं भी मूविंग एवरेज निकलना है, whether it is 3 moving average, 3 yearly moving average और 5 ईयरली मूविंग एवरेज, कंफर्म, वो सारे के सारे क्वेश्चंस में से फिनिश कर दो। सिर्फ इसके अंदर एक ही मेथड बचा हुआ है स्टूडेंट्स, बोलो कौन सा मेथड, जी हाँ आपका least square method. So least square method आपका मैं नेक्स्ट लेक्चर फिनिश होऊंगा, तब तक फटाफट वीडियो को लाइक करो, शेयर करो, सब्सक्राइब करो। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you so much, bye bye.